Hello and welcome to all. This is your channel Study for All. Let's start a new fresh current affair. दो दिन नहीं अपलोड हुए लेकिन बट यहाँ पे मैं आपके सामने बहुत ही क्रीम Current Affairs लेके आया हूँ। So let's start. Madhya Pradesh सरकार ने शुरू की thanks mom नामक वृक्षारोपण की पहल की शुरुआत की, जो कि बहुत ही अच्छा पहल है। मैं पूरा बात बता देता हूँ ये कहाँ से शुरुआत की गई है। तो मध्य प्रदेश में ये दो ऑफिसेज में शुरू किया गया, दो संस्थाओं में, सामाजिक न्याय और विकलांग कल्याण निदेशालय में वृक्ष लगाकर thanks mom नामक इस अभियान यानी इस पहल की शुरुआत की है मध्य प्रदेश सरकार यानी शिवराज सिंह चौहान की सरकार ने शुरू किया इसका। तो आपको बताना है फिर कि मध्य प्रदेश के गवर्नर का नाम क्या है, ठीक, comment below the comment section box में। तो ये है क्या thanks mom, यहाँ से लग रहा है मॉम, thanks mom, देखिए वृक्ष लगाया रहा है और thanks mom दिया गया है। इसका मतलब ये है, समझिएगा, जैसे वहाँ सामाजिक न्याय और विकलांग कल्याण निदेशालय में जो भी कर्मचारी यानी जो भी स्टाफ होंगे वो लगाएंगे, हर एक स्टाफ क्या लगाएगा, एक पेड़ लगाएगा, और उस जो भी कर्मचारी उस पेड़ को लगाएगा वो अपनी माता जी का नाम से टैग लगाएगा, पट्टिका लगाएगा, अपनी माँ के नाम से एक पट्टिका लगाएगा उस पौधे पर, जिससे क्या होगा, जिससे हम जैसे अपने माता जी का ख्याल रखते हैं तो वो कर्मचारी भी उस उसको भी अपनी माँ जैसा ही ख्याल रखेगा। तो एक टचेबिलिटी होगी, कनेक्टिविटी होगी, एक मॉम जैसा, तो इसीलिए thanks mom इसका नाम भी रखा गया है। सो उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। अभी हाल ही में वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे मनाया गया है, यानी विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस। विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस सात जून को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम क्या रखी गई? Food safety everyone's business. Food की सेफ्टी रखना सभी का एक बिजनेस है, समझ लीजिए एवरीवन, सभी लोगों का एक बिजनेस ही है, ठीक भैया सही बात है। अगर हम सही से खाना खाएंगे, अच्छा फूड मटेरियल लेंगे, अच्छी चीज़ खाएंगे, बिना मिलावट वाला, ठीक, जहरीला चीज़ मतलब कि पॉइजनस ये सब नहीं खाएंगे ना, तो हम सब सही रहेंगे। तो सभी का बिजनेस, ये फूड सेफ्टी एवरीवन्स बिजनेस, सभी का बिजनेस है। तो आपने एक प्रोडक्ट लेते हो कोई भी, तो उसके पीछे ऐसे करके लिखा होता होगा, ये ऐसे करके लिखा होता है F S S A I. तो एफ एस एस ए आई बहुत ही important है ये फूड सिक्योरिटी के लेकर, तो या फूड सेफ्टी को लेकर। तो आपको इसका below the comment section box आपको इसका नाम बताना है कि फुल फॉर्म बताना है कि एफ एस एस ए आई का, यानी फसाई जैसे शॉर्ट फॉर्म मतलब ऐसे बोल सकते हैं, इसका फुल फॉर्म क्या है और इसका क्या रोल है हमारे जो हम कोई भी इंग्रेडिएंट खाने वाले लेते हैं उसके पीछे जो ये लिखा होता है तो इसका क्या रोल है, ठीक। तो इतना आपको आंसर देना है। हाल ही में कन्नड़ एक्टर का उनतालीस साल की उम्र में निधन हुआ, ठीक। कन्नड़ एक्टर चिरंजीवी जी जी का क्या हुआ, चिरंजीवी सरजा, जो कि बहुत ही कामयाब, बहुत ही ब्रिलियंट एक्टर माने जाते हैं, जीनियस एक्टर, बहुत ही अच्छी से एक्टिंग करते हैं, अदाकारी का लोहा मनवाया है पूरे बॉलीवुड में, इनकी भी पिक्चरें आई हैं।
और कन्नड़ के तो सुपरस्टार हैं ही। तो इनका अभी उनतालीस साल की उम्र में इनका निधन हो गया चिरंजीवी जी की। देखिए बॉडी जिस तरह था उसके मुताबिक इतने उससे भी मतलब तब भी डांस बहुत अच्छा करते थे, अच्छी एक्टिंग करते थे। दिलेर की उनकी मैंने मूवी देखी थी और एक मूवी और देखा था मैंने, बहुत अच्छी लगी मुझे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो आपको बताना है चिरंजीवी सरजा का निधन किस कारण से हुआ, तो below the comment section box में आपको बताना है। वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे हाल ही में कब मनाया गया? तो वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे प्रतिवर्ष 8 जून को मनाया जाता है। ये कब से मनाया जा रहा है? तो 1998, सिंस 1998 से मनाया जा रहा है। किसके द्वारा ये मनाया जा रहा है? तो जर्मन ब्रेन ट्यूमर एसोसिएशन, यानी जर्मन ब्रेन ट्यूमर एसोसिएशन ने 1998 से प्रतिवर्ष 8 जून को के मतलब कि उस समय 1998 8 जून यानी 8 जून उन्नीस सौ अट्ठानबे से मनाया शुरू की, इस पहल की शुरुआत की वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे। जानते हैं आज ब्रेन ट्यूमर एक बहुत ही बड़ी समस्या है। कहा जाता है कि रोज़ रोज़ 10 लोग ब्रेन ट्यूमर से मरते हैं। मतलब कि मेडिकल एक्सपर्ट टीम बताई है पूरे वर्ल्ड के में कि हर रोज़ 10 व्यक्ति ब्रेन ट्यूमर से मरते हैं। ब्रेन ट्यूमर के लास्ट स्टेज से आ, आते आते ही उससे पहले ही व्यक्ति मर जाता है। ये इतनी खतरनाक होती है। लास्ट क्वेश्चन मतलब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि हाल ही में जारी एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स 2020 में पहला स्थान किसका है? तो आप जानते होंगे पूरे 180 देशों की लिस्ट जारी हुई, जिसमें फर्स्ट रैंक दी गई डेनमार्क को और इंडिया की जो रैंक दी गई एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स में वो इंडिया की एक सौ अड़सठ दी गई। तो आपको बताना है 2019 में एनवायरनमेंट पर परफॉर्मेंस इंडेक्स में इंडिया का रैंक क्या था और फर्स्ट रैंक किस कंट्री की थी। तो हाल ही में जारी एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स में फर्स्ट रैंक डेनमार्क का और इंडिया का एक सौ अड़सठ रैंक है पूरे 180 देशों की लिस्ट में, जो कि इंडिया का थोड़ा सा चौंकाने वाला है, थोड़ा नीचे है। ठीक, नेक्स्ट बात की है क्वेश्चन की, इसको ये जो वर्ल्ड मतलब कि एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स है इसको बनाया किसने है? तो येले यूनिवर्सिटी और कोलंबिया यूनिवर्सिटी ने मिलकर, यहाँ के एक्सपर्ट मिलकर इसको बनाया है। तो येले यूनिवर्सिटी और कोलंबिया यूनिवर्सिटी ने एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स तैयार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, बहुत पेपर में आया आता है पीएससी या यूपी पी पीएस यूपीपीसीएस या फिर यूपी ट्रिपल एस सी में प्रोस्पेक्टिव में पूछ लेते हैं क्वेश्चन में, बहुत अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वर्ल्ड ओशन डे 2020 ये कब मनाया गया? तो प्रतिवर्ष वर्ल्ड ओशन डे जो मनाया जाता है 8 जून को मनाया जाता है। तो world brain tumour day and world ocean day is held on 8 June, मतलब 8 जून यानी 8 जून को मनाया जाता है। अच्छा, ये कब से मनाने की इसकी मतलब कि प्रस्ताव कब रखा गया था, क्वेश्चन पूछा गया था। विश्व ओशन मतलब समुद्र दिवस जो मनाया था, इसका प्रस्ताव कब रखा गया था? तो इसका प्रस्ताव किसने रख, किस देश ने रखा था? तो कनाडा ने रखा था, जो कि दूसरी सबसे बड़ा सबसे बड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से देश है। तो आप जानते होंगे कनाडा ने पृथ्वी सम्मेलन पृथ्वी सम्मेलन का दूसरा नाम क्या है, ये आपको बिलो बहुत ही बार पेपर में पूछा गया है। पृथ्वी सम्मेलन जो कि कब हुआ था? उन्नीस सौ बयानबे में यह दिवस मनाने का प्रस्ताव रखा था। यानी विश्व यानी वर्ल्ड ओशन डे मनाने का प्रस्ताव कनाडा ने पृथ्वी सम्मेलन में उन्नीस सौ बानवे में रखा। तो पृथ्वी सम्मेलन का दूसरा नाम बताना है कि इसको किस सम्मेलन के नाम से जाना जाता है, बिकॉज इसलिए नाम दूसरा रखा गया कि उस एक देश के उस शहर में ये जो पृथ्वी सम्मेलन हुआ था। ठीक, तो इतना उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। तो सबसे ओशन का बात आया तो ओशन में पढ़ा चुका हूँ, तो आपको बताना है सबसे बड़ा ओशन का नाम क्या है और सबसे छोटा ओशन कौन सा है। ठीक, सबसे बड़ा ओशन कौन सा है और सबसे छोटा, चलिए ठीक है, सबसे बड़ा आपको पता ही होगा, सबसे बड़ा पैसिफिक ओशन जिसे हम प्रशांत महासागर बोलते हैं। ठीक, तो सबसे छोटा महासागर का नाम बताना है आपको below the comment section box. अच्छा, तो प्रस्ताव तो रख दिया गया पृथ्वी सम्मेलन का, उन पृथ्वी सम्मेलन में कनाडा ने रखा कब? उन्नीस सौ बानवे में। लेकिन इसकी औपचारिक यानी ऑफिशियल अनाउंस किसके द्वारा किया गया? तो यूनाइटेड नेशन यानी यूएन द्वारा इसका देखिए आप दो यूनाइटेड नेशन द्वारा 2008 में, कब भैया? 2008 में। क्वेश्चन ये भी पूछा जाएगा कि इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट कब की गई कि यह वर्ल्ड ओशन डे मनाया जाएगा। पहले तो प्रस्ताव रखा गया ना, प्रस्ताव से इसका मतलब नहीं कि सीधा अप्लाई होगा, सीधा अप्लाई होगा, नहीं। तो यूनाइटेड नेशन ने 2008 में यह वर्ल्ड ओशन डे आठ जून को मनाने की घोषणा की। और इसका थीम क्या रखा गया है इस बार का? तो इस बार का 2020 का थीम क्या रखा गया है बात की जाएगी तो 2020 का थीम जो रखा गया है innovation for a sustainable sustainable ocean, innovation for a sustainable ocean, तो ये इसका थीम रखा गया है इस बार वर्ल्ड ओशन डे 2020 का। तो इतना उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने भारत का पहला online waste management platform launch launch किया? तो आप बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सेक्शन, ये क्वेश्चन पढ़ रहे हैं जो कि टिक लगा दिएगा। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने भारत का पहला online waste management platform launch किया? तो आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश की सरकार यानी उनके सीएम कौन है? जग, जगन मोहन रेड्डी हैं। तो आपको बताना है वहाँ के गवर्नर कौन है आंध्र प्रदेश के, below the comment section box box में बताना है। तो जगन मोहन रेड्डी जी ने यानी आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जी ने भारत का पहला online waste management platform launch किया। बहुत ही बढ़िया है कि जैसे प्लास्टिक, इसमें सिक्स आर कॉन्सेप्ट भी लिया गया है। कौन सा कॉन्सेप्ट लिया गया भैया? सिक्स आर. तो आप बता सकते हैं कि सिक्स आर का फुल फॉर्म क्या है? एक मतलब मैं तीन आर का नाम बता देता हूँ। पहले का रीयूज, दूसरे का रिसाइकिल, कोई क्रम नहीं बता रहा हूँ बट आपको मैं बता दे रहा हूँ, आपको ऐसे बताना है रीयूज, रिसाइकिल और रिफर्बिश। ठीक, आपको बचे तीन का, चलिए एक रिड्यूस बता दे रहा हूँ, चार बताया हूँ, रीयूज, रिसाइकिल, रिड्यूस और रिफर्बिश, आपके दो और बताना है। ठीक, चलिए एक और बता देता हूँ, री आर फॉर री तो है, तो चार बता चुका हूँ, आर फॉर पांचवा वाला री मैन्युफैक्चरिंग। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आएगा। छठवां आपको आर का नाम बताना है, छठवें आर का फुल फॉर्म बताना है। तो बहुत ही बढ़िया है, ऑनलाइन पहली बार शुरू किया गया है ऑनलाइन वेस्ट मैनेजमेंट। अब आप देखिए होंगे सिक्स आर में पाँच आर जो मैंने बताया कि रीयूज, जो साइकिल, जो प्लास्टिक है, जानते हैं प्लास्टिक कितना सबसे पर्यावरण के लिए सबसे ज़्यादा हानिकारक है, सबसे ज़्यादा हार्मफुल है। ठीक, तो उसका रीयूज़ हो, रिड्यूस किया जाए उसको और रिसाइकिल किया जाए, बार बार उसको रिसाइकिल करते रहें। ज़रूर मैं आप सबको, मैं एक आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, आप प्लास्टिक सबसे हानिकारक है, नॉन बायोडिग्रेडेबल है, मतलब नष्ट नहीं होने वाला है, इसीलिए पर्यावरण पर्यावरण के लिए, एनवायरनमेंट के लिए सबसे हानिकारक माना जाता है। तो इतना उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा आपको। तो हम उसको अच्छे से रीयूज़ कर सकें, रिसाइकिल कर सकें। देखते हैं इंडस्ट्री से या औद्योगिक के अलावा भी कितने सारे प्लास्टिक जाते हैं ओशन में। कहाँ जाते हैं भैया? ओशन में जाते ही हैं, आप पता ही होगा। तो ये देखिए वर्ल्ड ओशन डे है और ऑनलाइन वेस्ट मैनेजमेंट का भी संबंध सीधा सीधा है। तो वहाँ अब वो जब जाएगा काफ़ी समय बाद, जो प्लास्टिक रहेगा, जो वेस्ट मटेरियल रहेगा, वो मॉलिक्यूल्स में टूटेगा, वहाँ पे पोल्यूशन फैलेगा, ऑक्सीजन की कमी आएगी, जिससे एक्वेटिक एनिमल क्या होंगे, मर जाएंगे। और वो जो मॉलिक्यूल्स रहेगा उसको कौन खाएगा, उसको एक्सेप्ट करेगा एक्वेटिक एनिमल, यानी जो जलीय जंतु खाएंगे और वो भी मर जाएंगे। कहते हैं एक तिहाई, वन बटा एक बटा तीन यानी वन थर्ड फिशेस मर चुकी हैं, एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं। तो सोच लीजिए, इससे भी बड़ा हमारा बहुत रेवेन्यू आता है, मतलब इकोनॉमिक एक्टिविटी हो पाती है, फिशेस एक्सपोर्ट की जाती हैं कई देशों में। ठीक, तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा आपको और काफ़ी हेल्पफुल है हमारे बॉडी के लिए। ठीक, तो हमें बचाना है। अस्सी लाख टन बताई जा रही है, अस्सी लाख टन जो प्लास्टिक होती हैं प्रतिवर्ष पूरे विश्व में फेंकी जाती है महासागर में। तो इसको हम अच्छे से सिक्स आर कॉन्सेप्ट लागू करें, जिससे हम उसको कम से कम मतलब कि फेंके ना और ज़्यादा से ज़्यादा रीयूज़ करें, रिसाइकिल करें, ठीक, रीमैन्युफैक्चरिंग करें, जो भी उसका यूज़ करें। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, किस राज्य ने अपने प्रवासी श्रमिकों के लिए यानी माइग्रेंट्स वर्कर्स के लिए ऑनलाइन श्रमिक, नाम ही लग रहा है श्रमिक, ऑनलाइन श्रमिक एम्प्लॉयमेंट पोर्टल की शुरुआत की? तो राज कौशल पोर्टल। तो राज कौशल पोर्टल का संबंध किससे है? तो ऑनलाइन श्रमिक एम्प्लॉयमेंट पोर्टल, मतलब माइग्रेंट्स वर्कर थे जो गए थे, जैसे थे दूसरे राज्य के और गए दूसरे राज्य में, ठीक। तो वो जो अब लौटे हैं अपने वतन, अपने राज्य में, तो उनको ऑनलाइन श्रमिक एम्प्लॉयमेंट पोर्टल यानी राज कौशल पोर्टल ये लॉन्च किया गया उन्हीं के लिए कि उनको ऑनलाइन उनका क्या होगा, इनको एम्प्लॉय दिया जाएगा, उनको रोजगार दिया जाएगा, जो कि बहुत बढ़िया है। अशोक गहलोत कौन है वहाँ के, राज राजस्थान के, राजस्थान ने लॉन्च किया, राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं। तो को बताना है below the comment section box कि राजस्थान के गवर्नर का नाम क्या है। Next, urban street vendor welfare programme किसने लॉन्च किया? तो मध्य प्रदेश सरकार ने। तो urban street vendor welfare programme किसने सरकार लॉन्च किया? तो मध्य प्रदेश सरकार ने। देखिए, मुख्यमंत्री शहरी पथ एवं व्यवसायी उत्थान योजना, जानते हैं कि स्ट्रीट वेंडर, वेंडर मतलब जो बेचने वाले सड़कों पे जो ठेला लगाते हैं, कुलची लगाते हैं, उनको बहुत ही ज़्यादा तगड़ा झटका लगा, कैसे वो सर्वाइव करते, तो उन्हीं के लिए जानते हैं लॉकडाउन में बड़ा ही मुश्किल हुआ। तो मुख्यमंत्री शहरी पथ व्यवसाय उत्थान योजना के तहत मध्य प्रदेश सरकार यानी शिवराज सिंह चौहान जी ने अर्बन स्ट्रीट वेंडर वेलफेयर, उनके भलाई, वेलफेयर मतलब भलाई के लिए एक प्रोग्राम यानी कार्यक्रम चलाया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ARCI और मीकिंस ने विकसित की। ARCI का फुल फॉर्म बताना है। ARCI जो है संस्था वो कहाँ पे स्थित है? तो वो है हैदराबाद में। कहाँ स्थित है भैया? हैदराबाद में स्थित है। तो आपको इसका below the comment section box में फुल फॉर्म बताना है। और मीकिंस ने विकसित डेवलप की है यूवीसी यानी अल्ट्रावायलेट सी आधारित डिसइंफेक्शन कैबिनेट। मैंने बताया था कुछ समय पहले, कुछ एक महीने हो रहे हैं, डीआरडीओ ने यूवी ब्लास्टर लॉन्च किया था। तो देखिए ये एक प्रकार का कैबिनेट है, देखिए नाम ही है इसका, यूवीसी बेस्ड है, आधारित डिसइंफेक्शन कैबिनेट। मतलब कोई भी पीपी, जैसे इस कैबिनेट में देखिएगा ध्यान से, इस कैबिनेट में ऐसे समझा दे रहा हूँ, ये जो कैबिनेट है इसमें किनारे चार यूवीसी लाइट लैंप लगे रहेंगे, चार यूवीसी लैंप किनारे लगेंगे और दो, दो यूवीसी लैंप ऊपर और नीचे लगे रहेंगे, जिससे जैसे पीपीई किट, जैसे अब कोई मतलब मेडिकल स्टाफ जा रहा है कोविड नाइन्टीन पेशेंट की तरफ, तो उसका PPE kit, suit, health suit, bio suit, जो भी मेडिकल चीज़ें हैं वो क्या हो जा रहा है, इन्फेक्श-, इन्फेक्ट हो जा रहा है। तो उसको डिसइंफेक्ट करने के लिए यूवीसी बेस्ड कैबिनेट बनाया गया है, डिसइंफेक्शन कैबिनेट बनाया गया है, जिससे वो 10 मिनट में बताया जा रहा है, 10 मिनट में ये पूरा उसको जो कीटाणु रहित कर देगा, मतलब बिना कीटाणु के रहेगा, एक को जीवाणु विषाणु कुछ भी वहाँ पे नहीं होगा, डिसइंफेक्ट हो जाएगा। So this is the very most important current affair. उम्मीद करता हूँ बहुत कुछ समझ में आया होगा। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching and keep it up.